Hello everyone, welcome to my channel. So today we are solving class 7 NSO Science Olympiad workbook chapter 11 Reproduction in Plant. तो वन बाय वन ये क्वेश्चन समझेंगे and 1 to 10 part 1 में एंड 11 टू 20 पार्ट 2 में सॉल्व करेंगे। तो मैं क्वेश्चन बताना स्टार्ट करूँ उससे पहले आपको क्या करना है, फटाफट अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना है और ये वीडियो पसंद आए तो नाइस explanation ज़रूर लिखिए और अपने फ्रेंड्स को ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए विदाउट टाइम वेस्ट किए बिना हम वन बाय वन क्वेश्चन पढ़ते हैं एंड इसे हम सॉल्व करते हैं। तो आपको पहला क्वेश्चन में बोला गया है which of the following are incorrect match. तो इनकरेक्ट मैच आपको फाइंड आउट करना है इनमें से। तो पहले आपको यहाँ पे फ्रूट दे दिए गए हैं, agent of dispersal. Agent of dispersal मतलब ये किस तरीके से मीन्स एक जगह से दूसरी जगह पे जाते हैं और रिप्रोडक-, रिप्रोडक्शन होता है इनका, ठीक है। Part of seeds, part of seed which help in dispersal, कौन सा पार्ट है जो डिस्पर्सल में हेल्प करता है? तो पहला ऑप्शन है हिप्टेज, डिस्पर्सल है विंड के थ्रू होता है और यहाँ पे लिखा हुआ है बिकॉज विंड के थ्रू इसलिए होता है विंग्स ऑफ सीड। तो इनके जो सीड्स है उसमें विंग्स, विंग्स मतलब आप ये मत समझ लीजिएगा कि उनमें पंख होते हैं, वो लाइट होने के वजह से वो बहुत जल्दी ही विंड में डिस्पर्स हो जाते हैं। लाइक अगर आपने कॉटन का फूल देखा हो तो मदार में लिखा हुआ है नंबर बी में मदार वो जो डिस्पर्स होता है वाटर से लिखा हुआ है बिकॉज ऑफ हेयरी सीड। तो इसमें हेयरी सीड होने की वजह से वो, आ, वाटर से डिस्पर्स होता है, लेकिन ये गलत है। अगर इसकी सीड हेयरी है लाइक अ कॉटन तो वो हवा से ही डिस्पर्स होगा। समझ में आया? तो ये एक इनकरेक्ट ऑप्शन हो सकता है। तब भी हम फर्दर क्वेश्चन देख लेंगे। कोकोनट, तो कोकोनट वाटर से ही डिस्पर्स होता है बिकॉज विंड से नहीं हो सकता है बिकॉज वो बहुत ही हेवी होता है एंड, uh, fibrous आउटर कोट होने के वजह से आपने उसका आउटर कोट देखा ही होगा कि कैसा रहता है कोकोनट का। यूरेना एनिमल्स की वजह से होता है बिकॉज उसके फ्रूट्स में हुक होता है, ये सही है, वो बहुत जल्दी ही किसी भी चीज़ से चिपक जाता है। तो ये चीज़ आपने जब आप कभी खेत गए होंगे तो आपने ये नोटिस किया होगा। तो इसका इनकरेक्ट मैच निकालना है, तो यहाँ पे इनकरेक्ट मैच होगा मदार, ठीक है, बिकॉज इसका जो डिस्पर्सल होता है वो विंड के वजह से होता है और ये फार ऑफ प्लेसेस में जाता है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 में आपको बोला है Prashant observe flower of two different plant. तो प्रशांत ने क्या ऑब्जर्व किया है, टू डिफरेंट प्लांट्स के फ्लावर को ऑब्जर्व किया है। फ्लावर एग्स जो है वो लार्ज है, कलर है, स्नोई है एंड नेक्टर प्रोड्यूस होता है उसमें से। वाइल फ्लावर वाई जो है वो स्मॉल है, डल है, विदाउट नेक्टर है।
तो पोलन ग्रेन जो है एक्स के वो स्टिकी है और बड़े है, वाइल पोलन ग्रेन वाई की अगर यहाँ पे बात करें तो ये स्मॉल इन साइज है और ड्राई है। तो मैं आपको बता दूँ, इंसेक्ट पॉलिनेशन फ्लावर जो होते हैं वो किस चीज़ से पॉलिनेट होते हैं? इंसेक्ट, अ, पॉलिनेशन जो फ्लावर होते हैं वो अट्रैक्टिव होते हैं, कलर्ड होते हैं, स्नोई होते हैं एंड उसमें नेक्टर प्रोड्यूस होते हैं एंड वो स्टिकी सब्सटेंस होता है जिससे अट्रैक्ट होते हैं इंसेक्ट और उस फ्लावर के तरफ जाते हैं उसकी स्मेल के वजह से। और जो वाई टाइप का यहाँ पे फ्लावर बताया है, it, uh, it does not attract insect because ये डल है, स्मॉल है, इसमें कोई खुशबू नहीं है और ड्राई है। तो इस तरफ इंसेक्ट जो है वो मतलब उस तरफ नहीं, मतलब नहीं जाते हैं। अब यहाँ पे which of the following is the correct regarding X and Y, X and Y से रिलेटेड क्या करेक्ट है यहाँ पे ये पूछा है। ऑप्शन ए में बोला है X could be pollinated by insect, जी हाँ मैंने आपको पहले ही समझाया। वेरस वाई जो है वो पॉलिनेट होते हैं विंड से, स्मॉल साइज है तो इसके ग्रेन्स भी छोटे हैं, तो ये विंड से बहुत ही इजीली इधर से उधर डिस्पर्स हो सकते हैं, पॉलिनेट हो सकते हैं। तो ये हमारा ऑप्शन हो सकता है। बी में बोला है X could be pollinated by wind whereas Y could be pollinated by water. X wind से पॉलिनेट हो सकता है वेरस वाई जो है वो वाटर से पॉलिनेट होगा। तो ऐसा नहीं है, X could be pollinated by wind whereas Y could be pollinated by insect, तो ये भी गलत है। X could be pollinated by water whereas Y could be pollinated by insect. तो ये सारे इनकरेक्ट स्टेटमेंट है रिगार्डिंग एक्स एंड वाई। एक ही करेक्ट स्टेटमेंट है, that is the option number A. So I give a tick mark in it. चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में बोला है a teacher showed the following plant to student and asked them to write their method of reproduction. तो हर प्लांट का मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन अलग होता है। पहला जो प्लांट आपको डब्ल्यू में दिखाया गया है दैट इज दहीलिया, एक्स में जो दिखाया गया है दैट इज जिंजर, वाई में जो दिखाया गया है that is sweet potato, whereas Z जो आपको दिखाया गया है इट इज ओनियन। तो इसका, अ, वेरस अगर आप दहीलिया और स्वीट पोटैटो के, अ, देखेंगे तो ये प्रोपागेट करते हैं थ्रू रूट से। जिंजर जो है वो एक मॉडिफाइड स्टेम है एंड ओनियन जो है वो एक बल्ब है, राइट। तो आप देखते हैं आगे क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Given below answer written by the student. तो यहाँ पे डिफरेंट, अ, स्टूडेंट्स ने अपने डिफरेंट आंसर लिखे हैं। पी ने लिखा है डब्ल्यू एक्स वाई जो है एक प्रोपागेट वेजिटेटिव थ्रू स्टेम है, तो नहीं।
डब्ल्यू और वाई जो है वो है लेकिन एक्स नहीं है। स्टूडेंट पी ने कहा है W and X are rhizomes which propagate vegetative through roots. तो रिजोम का मतलब मैं बता दूं, जो part of a plant root के मतलब सॉइल के नीचे होता है एंड, uh, उसे हम रिजोम्स कहते हैं। ओके, स्टूडेंट्स आर ने कहा है Z is called bulb, right, which propagate vegetative through stem, right. Now S ने कहा है Y, Y means यहाँ पे sweet potato, propagate vegetative through roots, ये भी सही है। तो अब यहाँ पे देखते हैं आगे क्या दिया है। Which student wrote the correct answer. P और एस ने लिखा है क्या? नहीं, एस ने लिखा है लेकिन पी ने एक मिस्टेक की है। यहाँ पे बी में दिया है आर एंड एस ने, तो आर का भी सही है वेरस एस का भी स्टेटमेंट सही है, तो ये हमारा आंसर होगा option B. Let's see the question number 4। Question number 4 में आपको बोला है refer to the given figure and select the correct option. तो आपको ये गिवन फिगर को ध्यान से देखना है और इसका आंसर देना है। Part label as W, as a W क्या पार्ट है ये? इसे हम कहते हैं स्टिग्मा, स्टिग्मा, ठीक है। As a part W X, as a part X इसे हम कहते हैं स्टाइल, ठीक है। एज अ पार्ट वाई इसे हम कहते हैं पेटल्स। तो चलिए यहाँ पे मैंने लेबल कर दिया what is stigma, style, whereas petal and ovary, ठीक है। अब आगे का क्वेश्चन पढ़ते हैं। फिर है part label as W, label as W is the swollen end of a axis. फिर बोला है part label as X, X जो है is a tubular stalk which connect the stigma and the ovary. फिर बोला है part label as Y, Y को जो लेबल किया गया है from the foremost wall of a flower. And D में बोला है part label as Z is the male reproductive part of a flower. No, it is a female reproductive part of a flower. Sepal जो है वो form the outermost layer of a flower. Y जो है वो outermost wall of a flower नहीं है। Whereas, uh, part of level W जो है जिसे हम कहते हैं स्टिग्मा, स्टिग्मा जो है वो स्वेलन एंड नहीं है ऑफ अ एक्सिस। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा option number B will be the correct answer. जो एक्स है उसका जो ट्यूबुलर स्टार्क है जो स्टिग्मा और ओवरी को कनेक्ट करता है, ऑप्शन बी जो होगा ये इसका करेक्ट आंसर होगा। Let's see the question number 5। Question number 5 में आपको दिया गया है refer to the given figure. तो यहाँ पे स्टिग्मा, स्टाइल, पेटल्स दिखाए गए हैं आपको।
नेक्स्ट पेज देख लेते हैं। Bees that collect nectar from the flower help carry eggs to other places. Which part of the flower should bees touch to collect eggs? यहाँ पे eggs जो है वो पोलन को कहा जा रहा है। क्यू जो यहाँ पे दिखाया गया था वो स्टिग्मा था, वेरस आर जो था वो वेरस आर और एस जो था वो पेटल्स था। अब यहाँ पे एक्स किसे कहा गया है? इस पोलन। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट मतलब पीछे के पेज में देख लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए, जाहिर सी बात है पोलन उसे यहाँ से ही मिलता है, यहाँ से ही मिलता है, तो वो पी को टच करेगी तब जाके वो ग्रेन्स ले पाएगी, जिसे हम पोलन कहते हैं, राइट। तो P is the correct answer. So option A will be the correct answer. Okay, let's see the question number 6. Select the plant which are pollinated by air. कौन सा ऐसा प्लांट है जो पॉलिनेट होता है एयर से? Vallisneria, Zostera, maize, date palm, wheat और पैडी दिया गया। तो यहाँ पे वेलिस्नेरिया और जोस्टेरा जो है वो पॉलिनेट होते हैं बाय वाटर, और यहाँ पे मेज, डेट पाम, वीट और पैडी है ये पॉलिनेट होते हैं थ्रू एयर। तो option 3 4 5 6, 3 4 5 6, option D will be the correct answer. Okay, now let's see the question number 7. Question number 7 में आपको बोला है the seed swell up by imbibing water, the embryo start growing, it dash grow down and form root, the dash grow upward in the air and form shoot. ठीक है, अब यहाँ पे देखिए जो सॉइल है, सॉइल के नीचे जो उगता है उसे आप क्या कहेंगे, एंड सॉइल के ऊपर जो प्लांट आता है उसे आप क्या कहेंगे। तो इस पार्ट को क्या कहते हैं और इस पार्ट को क्या कहते हैं, यहाँ पे सिर्फ इतना ही पूछा है। तो होप सो आपको इसका आंसर आता होगा। चलिए मैं बता देती हूँ। जो सॉइल के नीचे वाला पार्ट होता है उसे हम रेडिसल कहते हैं, जो सॉइल के ऊपर वाला प्लांट का जो पार्ट होता है उसे हम प्लूम्यूल कहते हैं। आपको इसका आंसर पहले से पता था कि नहीं था, ये मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। नाउ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C will be the correct answer. Let's see the question number 8। Question number 8 में आपको दिया है study the given table and select the correct option. यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन, वो किस तरीके से प्लांट रिप्रोड्यूस होता है, एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए गए हैं P Q R S. Okay, budding, budding से कौन से प्लांट रिप्रोड्यूस होते हैं, तो यहाँ पे पी का ऑप्शन आपको यहाँ पे दे दिया गया है। तो पी का ऑप्शन दे दिया गया है डहेलिया, हाइड-, हाइड्रा, स्पाइरोगैरा and asparagus. तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? पी में। जो बडिंग, बडिंग तो आपको पता होगा, आपको मतलब आप जब स्टेम देखते होंगे तो उसके छोटे-छोटे मीन्स आँख बोलते हैं हिंदी में उसे, जो प्लांट के स्टेम होते हैं, स्टेम में आप छोटे-छोटे बर्ड देखते होंगे लाइक दिस, जो आगे जाके लीव्स में कन्वर्ट होता है। तो, तो उसे हम बर्ड, बर्डिंग कहते हैं। तो वो कौन सा, किससे उस, तो कौन सा ऐसा प्लांट है इसमें से जो, अ, बडिंग के थ्रू, अ, रिप्रोडक्शन होता है, तो वो है हाइड्रा। ठीक है, अब देखते हैं स्पोर फॉर्मेशन। स्पोर फॉर्मेशन से किसका रिप्रोडक्शन होता है? That is Rhizopus. Now fragmentation, तो फ्रैगमेंटेशन आप बोलेंगे फ्रैगमेंटेशन का मतलब क्या है? तो फ्रैगमेंट का मतलब होता है सेपरेट हो जाना। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये एक प्लांट है, अपने में ही वो क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं, अलग हो जाते हैं, मीन्स बिखर जाते हैं, एंड फिर ये पूरी तरीके से एक अलग, अ, प्लांट बन जाता है और ये एक अलग प्लांट बन जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, फ्रेगमेंटेशन। तो वो, अ, स्पाइरोगैरा में ऐसा होता है। तो वेजिटेटिव प्रोपागेशन बोला गया है, वेजिटेटिव प्रोपागेशन है ऑक्सेलिस। ठीक है, तो ये ऑप्शन बी जो होगा ये इसका करेक्ट आंसर होगा, दिस वन। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 में आपको बोला है Anushka bagged 4 different kind of flower on a potted plant as shown below and left them undisturbed. Which of these 4 flower is mostly likely to produce fruits and seeds? तो अनुष्का ने क्या किया है, 4 डिफरेंट काइंड ऑफ फ्लावर को क्या कर दिया है, मतलब उसे अनडिस्टर्ब करते हुए उसे बैग्ड कर दिया है, मीन्स बाँध दिया है एक बैग से। विच ऑफ दिस फ्लावर आपको ऐसा लगता है जो प्रोड्यूस करेगा फ्रूट्स एंड सीड? तो यहाँ पे फ्लावर्स को ध्यान से देखिए, यहाँ पे तो इसका जो बीज वाला हिस्सा है, फीमेल, अ, रि-, अ, रिप्रोडक्शन सिस्टम जो है यहाँ पे ये एब्सेंट है, वेयर एस यहाँ पे मेल एब्सेंट है। अब आगे का देख लेते हैं, आगे का दो कैसा है, यहाँ पे अवेलेबल है ऑप्शन सी में, वेयर एस ऑप्शन डी में भी वैसा है। तो यहाँ पे C will be the correct answer, because, because क्यों? क्योंकि ये फ्रूट और सीड प्रोड्यूस कर पाएगा, बिकॉज ये कंप्लीट फ्लावर है जिसमें male and female reproductive system दिया गया है। ओके, चलिए ऑप्शन नंबर 10 देख लेते हैं, सॉरी क्वेश्चन नंबर 10 देख लेते हैं।
Consider the following statement and select the option which correctly identifies true and false one. तो ovary ripens to form seed and ovule, यहाँ पे ये पूछा है। तो ovary ripens to form fruit while ovule ripen, uh, ripens to form a seed. तो अगर फर्टिलाइजेशन प्रोसेस हो रहा है तो ओवरी अगर राइपन हुआ तो क्या होगा, फ्रूट होगा, लेकिन ओव्यूल अगर राइपन हुआ तो क्या होगा, सीड होगा। ओके, तो ये जो स्टेटमेंट है ये फॉल्स होगा। Radicelle is a part of embryo that develop into root, तो ये सही है, true. Pollination occur before fertilization, fertilization होने से पहले पॉलिनेशन होता है, ये पूछा गया है, तो ये भी ट्रू है। Cutting, layering, grafting and tissue culture are natural method of vegetative propagation, तो नहीं, वेजिटेटिव प्रोपागेशन जो आप करते हो, मतलब किसी का स्टेम निकाल के कहीं और लगाते हो ताकि न्यू प्लांट आ सके, किसी के स्टेम निकाल के लगाते हो, किसी के रूट्स निकाल के लगाते हो, तो ये जो है कटिंग करना, लेयरिंग करना, ग्राफ्टिंग करना और टिश्यू कल्चर, ये जो है ये सब आर्टिफिशियल मेथड है फॉर अ वेजिटेटिव प्रोपागेशन। तो नेचुरल वेजिटेटिव क्या, वेजिटेटिव प्रोपागेशन क्या है, डिस्पर्सल हो गया, like wind, through air, through water, तो ये हो गया, तो ये भी आपका फॉल्स होगा। ओके, तो फॉल्स, ट्रू, ट्रू, फॉल्स देखिए कहाँ पे है, तो ये ऑप्शन नंबर बी में है, तो option B will be the correct answer. Hope so आपको ये समझ में आया होगा। और फिर से वही रिक्वेस्ट करूँगी, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल पे बने रहिए। और अगर कोई एक ही टॉपिक है कुछ ऐसा कि मैम, अ, मुझे, अ, मतलब फ्लावर के डिफरेंट पार्ट समझ में नहीं आए हैं, रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्शन ऑफ प्लांट का चैप्टर नहीं समझ में आया, तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं वो आपको अवेलेबल करके दे दूँगी। तब तक के लिए चैनल पे बने रहिए एंड बाय।